हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको मालूम है, बिहार विश्वविद्यालय के द्वारा पार्ट टू का फॉर्म भरवाया जा रहा है और वैसे छात्र जिनका रिजल्ट पेंडिंग है या फिर जो प्रमोट है और जो एब्सेंट है, वैसे छात्र को जो है पार्ट टू का फॉर्म भरने में काफ़ी दिक्कतें हो रही है। जो छात्र सत्रह से बीस सेशन के हैं, फिलहाल तो वो पार्ट थ्री का एग्ज़ाम दे रहे हैं, लेकिन उनको पार्ट टू के पेपर क्लियर करने के लिए फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लाइव किस तरीके से अगर आपका रिजल्ट पेंडिंग है, अगर आप प्रमोट हैं, अगर आप एब्सेंट हैं तो किस तरीके से आप फॉर्म फिल करेंगे। इस वीडियो में पूरा डिटेल जानकारी देंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, जहां से आपको हम लाइव बताएंगे। पूरे यूट्यूब पर अभी तक आपको किसी ने नहीं बताया है कि किस तरीके से पेंडिंग वाले या फिर प्रमोट वाले या फिर जो एब्सेंट है वो कैसे फॉर्म भर पाएंगे। पूरे यूट्यूब पर अभी तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा, शायद आपने बहुत सारे वीडियो देखा भी होगा। तो आइए हम इस वीडियो में लाइव बताएंगे किस तरीके से आपको फॉर्म भरने हैं। सबसे पहले आपको BRABU की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जानी है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो अगर आप गूगल से जाकर भी डायरेक्ट वहाँ आ सकते हैं। इस लिंक के आने के बाद कुछ इस तरीके से आपके सामने ओपन हो जाएगा और जो है अपने जो ब्राउजर है, क्रोम ब्राउजर है, उसको डेस्कटॉप मोड पर अवश्य कर लीजिएगा। उसके बाद आप यहाँ देख रहे हैं कि TDC part two examination 2020 form fill up, कुछ इस तरीके से लिंक आपको यहाँ पर दिख रहा है। जैसे आपको यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जो कुछ इस तरीके से होगा। जो जो पेज ओपन होगा फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से होगा। उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि पार्ट थ्री प्रमोटेड परीक्षा फॉर्म भरने के लिए रजिस्ट्रेशन प्रारंभ कर दिया गया है। यानी कि जैसा कि यूनिवर्सिटी में उन्होंने बोला था कि जो प्रमोट स्टूडेंट हैं उनका जो है फॉर्म जो है फॉर्म भरने के लिए एक अलग से लिंक तैयार किया जाएगा, तो वो लिंक बिल्कुल तैयार कर दिया गया यूनिवर्सिटी ने। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे आप पार्ट टू फॉर्म पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके सा टैब आपके सामने आएगा और अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप मोड पे करके ही करना है ये, ये सारी चीज़ें। उसके बाद जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कई सारे ऑप्शन है, जैसे कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर होम है, स्टूडेंट है। आपको यहाँ जो स्टूडेंट वाला दिख रहा है, यहाँ पर स्टूडेंट स्टूडेंट वाले पे क्लिक करना है। जैसे आप स्टूडेंट वालों पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन होगा। जैसे कि स्टूडेंट पे क्लिक किए हैं तो आपका पार्ट टू एग्जामिनेशन फॉर्म और part two promote part two exam form, यहाँ पर दो लिंक आपको मिलेंगे, पार्ट टू एग्जाम फॉर्म और पार्ट टू प्रमोट फॉर्म। तो आपको जो है अगर आप प्रमोट है, पेंडिंग है या फिर अगर आप एब्सेंट है तो आपको यहाँ पर प्रमोट, यहाँ पर promote part two exam form पे क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा, आपके सामने दो ऑप्शन खुलेंगे। फर्स्ट में आपको रजिस्ट्रेशन का और सेकंड में आपको लॉगिन का। फर्स्ट स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करना।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कीजिएगा, आपने पार्ट थ्री का जैसे Form fill up किया था, आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं registration to fill promote form, ये टैब जो है प्रमोट वाले के लिए भी है, एब्सेंट वाले के लिए भी है, और जिसने ए, मतलब जिनका रिजल्ट पेंडिंग है और वो भी एग्जाम देना चाहते हैं उनके लिए भी है। तो आप यहाँ पर स्टेप फर्स्ट में आपको क्या करना है कि सबसे पहले यहाँ पर अपना नाम फिल करना है, या रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है, या रोल नंबर फिल करना है, या ईमेल आईडी और यहाँ मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड को यहाँ इंटर कर देना है। जैसे आप इसको इंटर कीजिएगा और रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कीजिएगा, आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर ध्यान देना है रजिस्ट्रेशन नंबर में, जैसा कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है कुछ इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर होता है। आपको यहाँ पर हम बता दें कि रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे आपका है कि बीस एक सौ पच्चीस और इस स्लैश दे के अगर आप सत्रह के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर सत्रह पूरा जो है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ईयर के साथ में यहाँ पर फिल करना है। कुछ इस तरीके से आपको एडमिट कार्ड पर दिख जाएगा। जैसे मान लीजिए कि कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे आप फिल कर दीजिएगा, पूरा यहाँ पर स्लैश देके अपना ईयर भी डालना है, जैसे कि बीस एक सौ पच्चीस और स्लैश दे करके अपना सत्रह कुछ इस तरीके से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर में फिल करना है, नहीं तो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं लेगा। और यहाँ पर रोल नंबर भी सही सही से यहाँ पर इंटर कर देना है। यहाँ ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये ईमेल आईडी मोबाइल नंबर भी बहुत अच्छे तरीके से इंटर कीजिएगा, नहीं तो हो सकता है कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है रजिस्ट्रेशन का जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड जो है हो सके आपको नहीं मिल पाए। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से फिल कर लेना है। यहाँ पर कैप्चा कोड इंटर करने के बाद नेक्स्ट स्टेप के लिए आपको जाना है, रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और आपके रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर, यानी आपके रजिस्ट्रेटेड मोबाइल नंबर पर कुछ इस तरीके से आपको जो है मिल जाएगा एक एसएमएस। जैसे आपको एसएमएस मिलेगा, आपको नेक्स्ट स्टेप के लिए यहाँ पर लॉगिन पे फिर उसी साइट पे आना है और उसी तरीके फॉलो करते हुए यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करना है। आप देख रहे हैं यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक कीजिए, आपके सामने कुछ इस तरीके टैब आएगा और यहाँ में अपना लॉगिन आईडी, यहाँ पासवर्ड जो आपको एसएमएस और ईमेल के द्वारा प्राप्त हुआ है वो लॉगिन आईडी और वो पासवर्ड यहाँ पर इंटर करना है और कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा, आपका लॉगिन हो जाएगा और यहाँ कुछ इस तरीके से टैब आपके सामने ओपन होगा। कुछ इस तरीके से टैब ओपन होने के बाद जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे थ्री डॉट कुछ इस तरीके है, थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा, थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से नया पेज आएगा, जो कुछ इस तरीके, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आपको यहाँ पर दिख तीन तरीके का टैब, एक इंट्रोडक्शन का, एक पेपर इन्फॉर्मेशन का, एक फाइनलाइज फॉर्म का। तो सबसे पहले आपको पेपर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको पेपर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। अगर आप ये इंस्ट्रक्शन पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन इसकी कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि यहाँ पर मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहले आपको पेपर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। जैसे आप पेपर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक कीजिएगा, आपके सामने आपका पेपर में जो भी आपने पार्ट थ्री के फॉर्म भरे थे, आपका टोटल पेपर यहाँ पर आ जाएगा। और जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर एक कैंडिडेट का लिया हुआ है, तो ये कैंडिडेट है इंग्लिश ऑनर्स है। यहाँ पर paper one, paper four, paper आपका जो इंग्लिश ऑनर्स पेपर में भी मतलब पास है और यहाँ पर सब्सिडियरी में जीरो मार्क्स है, यानी सब्सिडियरी में स्टूडेंट जो है प्रमोट अथी एब्सेंट है। तो यहाँ पर एब्सेंट वाले के लिए सबसे पहले आपको जिस पेपर का देना है, जैसा कि आप ऑनर्स पेपर में यहाँ पर एब्सेंट है या फिर प्रमोट है तो ऑनर्स दोनों पेपर यहाँ पर एग्जाम देने होते हैं, या इसलिए अगर आप ऑनर्स में है तो दोनों पेपर आपको देने होंगे। अगर आप सब्सिडियरी में एब्सेंट या फिर प्रमोट है तो आपको केवल सब्सिडियरी जिस पेपर में आप एब्सेंट होंगे, सब्सिडियरी के जिस पेपर में आप एब्सेंट होंगे उसी का एग्जाम देना होगा। तो यहाँ पर जैसा कि एक कैंडिडेट जो है फिलोसफी सब्सिडियरी में एब्सेंट है तो आप यहाँ पे टिक कर लेगा। यहाँ पे टिक करने के बाद जैसे आप आपका जो एब्सेंट होगा, आपका जो भी पेपर यहाँ पर एब्सेंट या फिर प्रमोट होगा उसको यहाँ पर टिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर टिक कर करके कुछ इस तरीके से आपने अच्छा सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर नेक्स्ट देख रहे हैं, सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप सेव और नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म ओपन हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर देख रहे हैं कुछ इस तरीके का फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। और मैंने इस कुछ पार्ट को जो है सिक्योरिटी रीजन की वजह से ब्लर कर दिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा फॉर्म यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्रमोट एग्जामिनेशन पेपर डिटेल, जो भी जिस भी एग्जाम ने आपने वहाँ पर टिक किया होगा उस पेपर का डिटेल यहाँ पर आ जाएगा। जैसे कि ये कैंडिडेट सब्सिडियरी फिलोसफी में प्रमोट है तो इसका यहाँ पर डिटेल आ चुका है, तो ये डिटेल आ जाएगा। उसके बाद नीचे आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन दिखेगा, फाइनलाइज, सॉरी यहाँ पर दिखेगा फाइनल सबमिट। तो यहाँ पर अच्छे तरीके सब पढ़ने के बाद में यहाँ पर फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप फाइनल सबमिट पर क्लिक कीजिएगा आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। उसको अपने मोबाइल में सेव कर लेना है और किसी साइबर वाले के जा, पास जाके वहाँ से अपना प्रिंट निकलवा लेना है। तो इस तरीके से कि आप अगर आप पेंडिंग और प्रमोट है तो आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही असल अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा भी हेल्प मिला होगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। इस वीडियो को अपने मित्रों में जरूर शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी हेल्प मिल जाए।